फ्रेंड्स, आज मैं आपको मोबाइल के एक इंटरेस्टिंग फीचर के बारे में बताऊंगा या एक एप्लीकेशन के बारे में बताऊंगा जिस एप्लीकेशन को यूज करके आप अपने फ़ोन को और भी अट्रैक्टिव बना सकते हैं। वो कैसे कर सकते हैं मैं आपको इस video में बताऊंगा और आपको video के एंड तक मैं आपको वो सारे सेटिंग करने का प्रोसेस भी बता दूंगा, ठीक है। जैसे कि फ्रेंड्स आप अपने फ़ोन को और भी ज़्यादा अट्रैक्टिव बना सकते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। तो चलिए फ्रेंड video को शुरू करते हैं और देखते हैं कि क्या-क्या आपको स्टेप फॉलो करना पड़ेगा उस एप्लीकेशन को या उस सेटिंग को करने के लिए। तो चलिए फ्रेंड आगे video में देखते हैं। तो आपने यहाँ पर कुछ नोटिस किया या नहीं मुझे तो नहीं पता, बट मैं आपको यहाँ बता रहा हूँ जो न्यू फीचर जो है, एक इंटरेस्टिंग और अट्रैक्टिव फीचर जो है आपके फ़ोन में, उसके लिए एक एप्लीकेशन डाउनलोड करना पड़ेगा। कौन सा एप्लीकेशन है उसका मैं आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, वहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं। उस एप्लीकेशन में क्या होता है मैं आपको आगे बताते जाता हूँ स्टेप बाय स्टेप। उसके बाद आपको पता चल जाएगा कैसे आपको अपने फ़ोन को अट्रैक्टिव बनाना है, ठीक है। जैसे कि कोई भी आपका फ़ोन देखेगा तो बोलेगा ये फीचर जो है आप कहाँ से एनेबल किए हैं, ठीक है। तो सिंपली से मैं वो एप्लीकेशन को ओपन करके आपको दिखा देता हूँ, ठीक है। तो वो एप्लीकेशन जो है वो एप्लीकेशन आपको इंस्टॉल करने के लिए डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा, वहाँ से ही आपको डाउनलोड करना है। और कहीं से डाउनलोड करेंगे तो आपका शायद वो एप्लीकेशन जैसा मेरा यहाँ पर वर्क कर रहा है वैसा वर्क ना करे, ठीक है। तो सिंपली से आपको यहाँ देख सकते हैं, आपको यहाँ पर शो हो रहा होगा जब मेरा चार्जिंग यहाँ पर लगा हुआ है, देख सकते हैं आपको यहाँ पर चार्जिंग का आइकन ऊपर में शो हो रहा होगा। तो चार्जिंग का आइकन शो हो रहा है, नीचे देख सकते हैं यहाँ पर मेरा देख सकते हैं फायर टाइप का यहाँ पर इफेक्ट एनिमेशन आ रहा है, ठीक है। तो यहाँ मैं चेंज करता हूँ, चेंज करने के लिए देख सकते हैं दूसरा भी यहाँ पर आता है, ठीक है। जितना चाहे उतना यहाँ पर एनिमेशन लगा सकता हूँ, जब चाहे तब यहाँ पर एनिमेशन चेंज कर सकता हूँ, ठीक है। उसके बाद चाहता हूँ अगर यहाँ पर कुछ भी और भी एनर्जी टाइप का कुछ भी यहाँ पर एनिमेशन लगाना तो एनर्जी टाइप का भी लगा सकता हूँ, ठीक है। उसके बाद अगर मैं चाहता हूँ डिजिटल में कुछ यहाँ पर हो जाए एनिमेशन, तो आप डिजिटल में भी एनिमेशन लगा सकते हैं। जैसे कि फ्रेंड्स आप देख सकते हैं आपको यहाँ पर एनिमेशन शो हो रहा होगा। होम बटन में क्लिक करके चले आते हैं तो आपको देख सकते हैं यहाँ पर आपका यहाँ पर एनिमेशन शो हो रहा है। चार्जिंग से निकाल देता हूँ तो देख सकते हैं यहाँ पर आपको कुछ यहाँ पर शो नहीं हो रहा। जब मैं यहाँ पर चार्जिंग लगाऊंगा तो चार्जिंग लगाते ही यहाँ पर मेरा एक्टिवेट हो जाता है ये एनिमेशन, ठीक है। तो आपके फ़ोन में भी अगर आपको ऐसा एनिमेशन चाहिए तो आप डिस्क्रिप्शन में दिए गए एप्लीकेशन से ही आप डाउनलोड करके यूज कर सकते हैं, ठीक है। ये एप्लीकेशन में आपको कोई भी हार्मफुल नहीं हो सकती, आपके फ़ोन के लिए कोई भी हार्मफुल नहीं है। तो एप्लीकेशन को सिंपली से आपको इंस्टॉल करना है और यहाँ पर आपको ऑन ऑफ का बटन मिलेगा, ऑन कर देना है और जो भी आपको एनिमेशन अच्छा लगता है उसको यहाँ पर रख सकते हैं आपके अपने फ़ोन के चार्जिंग एनिमेशन के लिए, ठीक है। सबके फ़ोन में ऐसा एनिमेशन नहीं आता है चार्जिंग के लिए, लोकल सा नॉर्मली जो आपका हल्का फुल्का जो होता है एनिमेशन आता है तो आता है, नहीं तो नहीं आता है, ठीक है। फिर भी अगर आपको फ़ोन को अगर अट्रैक्टिव बनाना है तो आपको इस एप्लीकेशन को यूज करना ही चाहिए, ठीक है। तो सिंपली से आपको यहाँ पर सेटिंग में क्लिक करना है। सेटिंग में क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर कुछ ऑप्शन मिलेगा, जो ऑप्शन आप यूज करके अपने एनिमेशन का साइज रिसाइज इफेक्ट ट्रांसपेरेंसी सारा आपको यहाँ पर बढ़ा घटा सकते हैं, ठीक है। तो आप अपने हिसाब से जो भी रखना चाहते हैं आप यहाँ पर एनिमेशन रख सकते हैं और सेटिंग भी कर सकते हैं, साइज डिक्रीज इंक्रीज कर सकते हैं, आप अपने ऊपर डिपेंड करता है आप कितना क्या रखेंगे, ठीक है फ्रेंड्स। बस इस एप्लीकेशन में और इस सेटिंग में इतना ही था, ठीक है। अगर आपको ये एप्लीकेशन अच्छी लगी तो आप मुझे नीचे कमेंट करके बता सकते हैं और इस एप्लीकेशन को आप प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हैं और आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, आपको वहीं से भी डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन मैं आपको बोलूँगा आप डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से डाउनलोड करेंगे तो आपको ज़्यादा बेनिफिट मिलेगी, ठीक है फ्रेंड्स। तो बस वीडियो में इतना ही था। अब वीडियो अगर आपको थोड़ी सी भी आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल में नए आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन को दबा लें, जैसे कि आपको आगे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन ऊपर मिलेगी। और मेरे Instagram आईडी को अभी तक फॉलो नहीं किया है तो फॉलो कर लें। तो फिर मिलते हैं अगले एक न्यू वीडियो में एक न्यू इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तो बाय बाय फ्रेंड्स।